दोस्तो आईपील 2022 के उपड़ आज के दिन कुल दस बरी अपडेट निकल करके सामने आ रही है जहां पर पहली अपडेट है रिप्लेस्मेंट विंडो को लेकर इसके बाद क्रिसलिन की वापसी चेनल सूपर किंग्स और भी कई सारी बरी अपडेट आईपील के उपडेट न काफी ज़्यादा इंपोर्टेंट है इसलिए आप लोगों से रिक्विष्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंतक जरूर देखें वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें तो चलिए दो себя चाइन हैं जएज शुपर किंग्स की टीम की तरब से और इस टीम के दो खतरनाक ऑल रांड़र डूएन ब्रावो और क्रिस जौडन थे शूपर किंग्स की टीम के केंप को officially join कर चुके हैं इसके बाद है इस लिष्ट की तीसरी बरी अपडेट है रितुराज गायक वाड की तरफ से और रितुराज गायक वाड चोटिल हो गए थे और काफी सारी रिपोर्ट में क्लेम किया गया था कि वो चेने के लिए पहला मैच नहीं खेलेंगे लेकिन फाइनल के चलते मार्क वुड आईपील 2020 से पूल आउट कर सकते हैं यानि कि आईपील से अपना नाम वापस ले सकते हैं जिस तरीके से जेसन रोय और एलेक्सेज ने अपना नाम वापस लिया था इसके बाद इस लिष्ट की पांचवी बरी अपडेट है आर्टीबी टीम की तरब से और इस टीम के कोच माईखेसन ने बताया है कि गलेन मैक्सवेल नमबर चार पढ़ी बले बाजी करेंगे वहीं दिने सकार्तिक पांचवे और छटवे नमर पर फिनिसर का रोल निभाएंगे इसके बाद इस लिष्ट की छटवी अपडेट के बाड़े में बात करें लेक से प्रोबो एप को डाउनलोड करना होगा डाउनलोड करते ही साइन अप करने पर प्री में 25 रुपए और पर्ष्ट डिपोजिट पर हंड्रेट परसेंट का कैस बैक मिलेगा और यहां पड़ आप सिंपल कुश्चन जैसे कि मुंबई इंडियन्स की टीम आई पील 2022 में च से प्रोबो एप तो इस लिष्ट की छटवी बरी अपडेट है IPL 2022 के काउंटडाउन को लेकर तो IPL के सुरू होने में अब काफी कम दिनों का समय बच गया है यानि की बाड़ा दिनों के बाद चैने सूपर किंग्स और कुलकता नाइट आइडर्स के बीच IPL 2022 का पहला आज में ये दोनों टीमें आपस में भीरेगे इसके बाद इस लिष्ट के साथ भी बरी अपडेट है IPL 2022 के रिप्लेस्मेंट प्रोसेस को लेकर तो IPL के रिप्लेस्मेंट विंडो में अब दो बड़े प्लेर्स का रिप्लेस्मेंट जल्द ही रिवील किया जाएगा जहां इस साल लखनव की टीम के लिए नहीं खेलेंगे तो लखनव की टीम मार्क वुड के रिप्लेस्मेंट के तौर पर किसी बेहतरिन फास्ट बोलर को अपने स्क्वैड में सामिल करेगी और साथी साथ काफ़ी सारे रिपोर्ट्स में क्लेम किया गया है कि एनरिक नौडखिया अब ही IPL से पूल आउट कर जाएंगे क्योंकि नौडखिया चोटिल है तो इस वज़े से एनरिक नौडखिया का रिप्लेस्मेंट दिल्ली कैपिटल्स की टीम जल्द ही रिवील कर देगी तो रिप्लेस्मेंट प्रोसेस में अब अगला रिप्लेस्मेंट मार्क वुड औ और नौखिया का देखने को मिलेगा इसके बाद इस लिष्ट की आठवी बड़ी अपडेट है गुजरात टाइटन्स की टीम की नए जर्सी की तरफ से तो गुजरात टाइटन्स की टीम का नया जर्सी अब ऑफिसेली रिवील हो चुका है तो आप अपने स्क्रीन के ऊपर गुजरात टाइटन्स की टीम का फाइनल जर्सी देख पा रहे होंगे इसके बाद इस लिष्ट की नौवी बड़ी अपडेट है क्रिसलीन की तरफ से और क्रिसलीन रिजर्ब प्लड के तोर पर IPL 2022 में वापसी कर सकते है और इसके लिए RCB की टीम इस प्लड के संपर्क में है क्योंकि RCB टीम को एक बैकप ओपनर की तलास है और फाफ डू प्लेसिस के रिजर्ब के तौर पर ये टीम क्रिसलीन को अपने स्क्वैड में सामिल करना चाहती है इसके बाद इस लिष्ट की आखरी बड़ी अपडेट है IPL के लाइव स्ट्रिमिंग डिटेश को लेकर त तो IPL के सभी मैचो का लाइव ब्रोडकास्ट इस्टार स्पोर्ट्स की चैनल करेगी वही मोबाइल फोन में डिजिनी होट इस्टार पड़ आप IPL के मैचो को लाइव देख पाएंगे तो यही था IPL से रिलेटेट कुल दसबरी अपडेट वीडियो पसंद आई है तो ला इ्स्टार स्चु बेटी